नमस्कार दोस्तों, झारखंड मौसम चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। रांची समेत गर्मी का प्रकोप जारी, red alert, orange alert, high alert जारी किया गया है। झारखंड में कब बरसात होगी, कब मानसून की एंट्री होगी, कब गर्मी से राहत मिलेगी, एकदम सही जानकारी इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा। तो अगर आप भी जो है ना पूरे के पूरे लोहरदगा, लातेहार, कोडरमा, खूंटी, जामताड़ा, हजारीबाग, गुमला, गोड्डा, गिरिडीह, गढ़वा, पूर्वी सिंहभूम, दुमका, धनबाद, देवघर, बोकारो, चतरा, सिमडेगा, खरसावां, सरायकेला, साहिबगंज, रांची, रामगढ़, पलामू, पाकुड़ समेत झारखंड में रहते हैं तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और कमेंट करके जरूर बताना कि आप झारखंड में कहां पर रहते हैं। तो दोस्तों, मौसम विशेषज्ञों की माने तो रांची समेत पूरे राज्य भर में जो है ना झारखंड में गर्मी का कहर बरकरार है। वहीं राज्य भर में दोस्तों तापमान लगातार चढ़ता जा रहा है। अब हीट वेव को लेकर मौसम विभाग ने चेतावनी जारी की है। राजधानी रांची में तापमान 40 डिग्री के पार कर चुका है। अब धूप की तपिश से लोग परेशान है। मौसम विभाग ने अगले चार से पांच दिनों तक लोगों को सावधानी बरतने की अपील की गई है। मौसम विभाग का कहना है कि अगले कुछ दिनों तक हीट वेव जारी रहेगी और लोगों को सतर्कता बरतने की जरूरत है। वहीं राज्य के कुछ इलाकों पर तापमान पैंतालीस डिग्री के पार भी जा सकता है। यहाँ पर अब आने वाले दिनों में हीट वेव की चेतावनी जारी है। रांची समेत पूरे झारखंड के लोगों को इन दिनों भीषण गर्मी से काफी परेशानी है। गर्मी ने दिन के साथ साथ रात में भी लोगों का जीना मुश्किल कर दिया है। और यहाँ पर सबसे गर्म जिला परमा जो है पलामू दर्ज किया गया। इसी के साथ पलामू में आसमान से आग बरसती हुई नजर आई। पलामू में तापमान कई दशकों का रिकॉर्ड तोड़ दिया। गर्मी, लू और गर्म हवाओं के कारण लोग घरों से बाहर निकलना मुश्किल हो गया। इसी के साथ दोस्तों झारखंड में लगभग डाल्टनगंज समेत तापमान काफी बढ़ोतरी के साथ रिकॉर्ड किया जा रहा है और भारी गर्मी के कारण गढ़वा में अधिकतम सैंतालीस पॉइंट दो, लातेहार में बयालीस पॉइंट सात, लोहरदगा में तैंतालीस पॉइंट सात, चतरा में तैंतालीस पॉइंट सात, रामगढ़ में तैंतालीस, गुमला में तैंतालीस पॉइंट तीन, हजारीबाग में तैंतालीस पॉइंट नौ, चाईबासा में तैंतालीस पॉइंट तीन के करीब रिकॉर्ड किया गया। और भारी भयंकर गर्मी के कारण काफी परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है। आने वाले दिनों में मिला जुला मौसम भी रहेगा, उतार चढ़ाव जारी है। और पिछले दो दिनों के दौरान चक्रवाती तूफान का असर देखने को मिला था। झारखंड वासियों को कई जगहों पर गर्मी से राहत भी मिली थी, लेकिन अब दोस्तों ज्यादातर इलाकों पर जो ना चेतावनी जारी की गई। गर्मी के तीखे तेवर के कारण काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। आने वाले दिनों में और भी ज्यादा मिला जुला रहेगा मौसम। रांची समेत आसपास के इलाकों पर चवालीस डिग्री तापमान जाएगा। वही दोस्तों यहाँ पर जो ना वज्रपात को लेकर भी बारिश होने की संभावना जताई है। जी हाँ दोस्तों, कहीं हीट वेव है तो यहाँ पर साहिबगंज, पाकुड़, गिरिडीह, देवघर, बोकारो में बारिश होने का अनुमान है। वहीं इन जिलों में वज्रपात को लेकर ऑरेंज अलर्ट जारी किया। अन्य जिलों में जबरदस्त हीट वेव चलने के आसार है, जिससे लोगों को सावधान रहने की जरूरत है। खास करके दोपहर ग्यारह बजे से लेकर तीन बजे घर से बाहर नहीं निकलने की सलाह है, क्योंकि गर्मी जो है जानलेवा साबित हो सकती है। और अधिक से अधिक मात्रा में पानी पीने की सलाह भी दी गई, यानी कि दोस्तों जितना हो सके जो है अधिक से अधिक मात्रा में पानी पीजिए, शरीर को स्वस्थ रखे, क्योंकि गर्मी बहुत ही ज्यादा भयंकर रूप लेते हुए नजर आ रही है। इसी के साथ मौसम में बदलाव के साथ परिवर्तन भी है। यहाँ पर दोस्तों कोडरमा, चतरा, गढ़वा, लातेहार, पलामू में तापमान चालीस डिग्री व न्यूनतम तीस के आसपास है। बोकारो, रामगढ़, हजारीबाग, रांची, गुमला में अधिकतम चौवालीस के करीब जा रहा है और रात के समय उनतीस के आसपास भी रिकॉर्ड किया जा रहा है। और गर्मी के तीखे तेवर के साथ परिवर्तन और मिला जुला मौसम भी रिकॉर्ड किया जा रहा है। आप किस जिले, गांव क्षेत्र में रहते हैं पूरे झारखंड के, और आपके यहाँ पर गर्मी से राहत मिली कि नहीं और मौसम में परिवर्तन हुआ कि नहीं, कमेंट करके जरूर बताना। मानसून अपडेट की बात की जाए तो मानसून अपडेट में दोस्तों यहाँ पर केरल में दोस्तों इकतीस मई से लेकर एक दो तीन जून तक मानसून पूरी तरह से सक्रिय हो जाएगा और झारखंड में दोस्तों तेरह जून के आसपास झारखंड में जो है ना तेरह से लेकर सत्रह अठारह जून तक पूरी तरह से मानसून सक्रिय होने के साथ बरसात की गतिविधियां देखने को मिलेगी। मौसम विभाग की मान तो पिछले चौबीस घंटों के दौरान कई जगहों पर तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिली। अब दोस्तों जून की शुरुआत के साथ इस महीने के अंत से लेकर जून की शुरुआत के साथ रांची समेत पाकुड़, जामताड़ा, साहिबगंज, दुमका, बोकारो, धनबाद, सिंहभूम और सरायकेला जिलों में दोस्तों बदल सकता है मौसम। इन जिलों में तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलने के साथ बरसात और वज्रपात को लेकर भी चेतावनी जारी की गई। आप किस जिले, गांव या क्षेत्र में रहते हैं पूरे झारखंड में और आपके यहाँ पर मौसम में बदलाव और परिवर्तन हुआ कि नहीं, कमेंट करके जरूर बताना। के साथ मौसम में परिवर्तन हो सकता है और बदलाव भी आते हुए नजर आ सकता है। यानी रविवार सोमवार से दोस्तों बूंदाबूंदी के साथ मौसम में बदलाव और परिवर्तन आने के आसार काफी अधिक जताए जा रहे हैं। आप किस जिले, गांव या क्षेत्र में रहते हैं पूरे झारखंड के और आपके यहाँ पर दोस्तों चक्रवाती तूफान रेमल का असर देखने को मिला कि नहीं और पिछले चौबीस घंटों के दौरान गर्मी से राहत मिली कि नहीं, हमें कमेंट करके जरूर बताना। वही दोस्तों एक एक जिले की बात की जाए तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। लोहरदगा में छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस रात के समय दिन में चालीस, इकतालीस, पांच दिन बादल, रविवार सोमवार को बरसात हो सकती है, मौसम ठंडा रहेगा। लातेहार में सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस रात के समय दिन में इकतालीस, बयालीस, तैंतालीस तक तापमान जाएगा। गर्मी के तीखे तेवर उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ परिवर्तन होगा। कोडरमा की बात करें तो कोडरमा में जो है ना यहाँ पर बताया जा रहा है कि बयालीस के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, गर्मी के तीखे तेवर उतार चढ़ाव जारी और तापमान में इजाफा होते हुए नजर आ रहा है। और रविवार तक बूंदाबूंदी होने के आसार भी देखने को मिल सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों खूंटी की बात करें तो अट्ठाईस, उनतीस, तीस रात के समय दिन के समय जो ना चालीस, इकतालीस के करीब तापमान है, बादल भी छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी। तो कई जगहों पर गर्मी के तीखे तेवर से राहत मिल रही, तो कई जगहों पर आने वाले रविवार सोमवार तक बूंदाबूंदी के कारण मौसम में ठंडक आ सकती है और परिवर्तन के साथ बादलों के वजह के साथ बदलाव भी हो सकता है। इसी के साथ दोस्तों पूरे के पूरे जामताड़ा में अट्ठाईस, उनतीस रात के समय दिन में चौंतीस, पैंतीस, छत्तीस, सैंतीस, अड़तीस, चालीस के आसपास तापमान जा रहा है और शुक्रवार शनिवार से बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में ठंडक और मौसम मिला जुला रह सकता है, परिवर्तन होने के आसार है और बादलों के वजह के साथ बदलाव भी देखने को मिलेगा और मौसम में ठंडक आने के आसार भी है। इसी के साथ हजारीबाग की बात की जाए तो चालीस इकतालीस के करीब तापमान है, रविवार तक बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियां देखने को मिल सकती है। गर्मी के तीखे तेवर के साथ परिवर्तन हो रहा है और मौसम मिला जुला रहने के साथ बादलों की वजह के साथ और भी ज्यादा हलचल होते हुए नजर आएगी और तापमान में दोस्तों जो है ना गिरावट होते हुए नजर आएगी शुक्रवार के आसपास, आप खुद देख सकते हैं। इसी के साथ दोस्तों मौसम विभाग की मान तो पूरे गुमला का मौसम बदलेगा, उतार चढ़ाव जारी है और यहाँ पर रविवार सोमवार तक बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियां देखने को मिल सकती है। उतार चढ़ाव भी जारी रहेगा, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन, मौसम मिला जुला रहेगा और बादलों की वजह के साथ और भी ज्यादा हलचल होते हुए नजर आ रही है। इसी के साथ गोड्डा में उनतीस तीस रात के समय दिन में चालीस के आसपास तापमान रहेगा। शनिवार रविवार को बरसात हो सकती है, बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में ठंडक, मौसम मिला जुला रहेगा, परिवर्तन भी हो सकता है और बादलों की आवाजाही के साथ दोस्तों शनिवार रविवार को काफी मौसम में हलचल होते हुए नजर आ सकती है। गिरिडीह में अट्ठाईस उनतीस रात के समय दिन में चालीस इकतालीस, शनिवार रविवार को बरसात हो सकती है, मौसम में ठंडक रहेगा, मौसम मिला जुला रहेगा, परिवर्तन देखने को मिल सकता है। शनिवार रविवार को बूंदाबूंदी के साथ बरसात की गतिविधियों के साथ अलर्ट है। गढ़वा की बात करें तो उनतीस तीस बत्तीस रात के समय दिन में पैंतालीस छियालीस, पूरे सात दिन बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी, तेज हवाओं के साथ परिवर्तन, मौसम मिला जुला रहेगा। यहाँ पर पूर्वी सिंहभूम में अट्ठाईस उनतीस तीस रात के समय दिन के समय चालीस इकतालीस के करीब तापमान रहेगा। शुक्रवार शनिवार रविवार तक बरसात हो सकती है, मौसम में ठंडक और बदलाव होने के आसार है। दुमका की बात करें तो दुमका में भी मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी और आप यहाँ पर देख सकते हैं शनिवार रविवार तक बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में ठंडक और मौसम मिला जुला रहेगा।
धनबाद की बात की जाए तो धनबाद में देख सकते हैं यहाँ पर शनिवार रविवार से बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में हलचल और परिवर्तन होते हुए नजर आएगा। देवघर की बात करें तो देवघर में रात के समय अट्ठाईस उनतीस के करीब तापमान है, तो दिन के समय देख सकते हैं चालीस इकतालीस। शुक्रवार शनिवार को बूंदाबूंदी और सोमवार तक मौसम में हलचल और परिवर्तन होते हुए नजर आ सकता है। इसी के साथ दोस्तों बोकारो में तीस इकतीस रात के समय, तो दिन के समय जो ना इकतालीस बयालीस तैंतालीस के आसपास तापमान रहेगा और शुक्रवार शनिवार रविवार सोमवार तक बरसात हो सकती है। बादल छाएंगे और बरसात की गतिविधियों के साथ बिजली चमकने को लेकर अलर्ट है। चतरा में तीस इकतीस रात के समय, तो दिन के समय जो ना बयालीस के आसपास तापमान रहेगा, बादल भी छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ परिवर्तन भी देखने को मिल सकता है और मौसम मिला जुला रहने के साथ बदलाव होगा। सिमडेगा की बात करें तो सिमडेगा में देख सकते हैं यहाँ पर रात के समय दोस्तों सत्ताईस अट्ठाईस के करीब, दिन में चालीस के आसपास तापमान था और यहाँ पर देख सकते हैं दो दिन के बाद देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर चालीस के नीचे आ जाएगा और रविवार सोमवार तक कई जगहों पर बूंदाबूंदी के साथ मौसम में बदलाव और परिवर्तन होते हुए नजर आ सकता है। खरसावां की बात करें तो अट्ठाईस उनतीस तीस रात के समय, तो दिन के समय इकतालीस बयालीस चवालीस के आसपास तापमान है। कई जगहों पर गर्मी के तीखे तेवर तो कई जगहों पर शनिवार से तापमान में गिरावट और मंगलवार तक आने वाले अगले मंगलवार तक बूंदाबूंदी हो सकती है। इसी के साथ सरायकेला में दोस्तों उनतीस तीस रात के समय, तो दिन के समय इकतालीस बयालीस के करीब तापमान है। शनिवार रविवार को बरसात हो सकती है, बिजली चमक सकती है। बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट, मौसम में ठंडक रहेगा। साहिबगंज की बात करें तो साहिबगंज में उनतीस तीस रात के समय, तो दिन के समय यहाँ पर सैंतीस के आसपास तापमान रहेगा, बादल छाएंगे। शुक्रवार शनिवार रविवार को बरसात हो सकती है, बादल भी छाएंगे। बरसात की गतिविधियों को लेकर अलर्ट, मौसम में ठंडक और परिवर्तन होते हुए नजर आएगा। राजधानी रांची की बात की जाए तो रांची में अट्ठाईस उनतीस रात के समय, तो दिन के समय चालीस इकतालीस के करीब तापमान रहेगा। शनिवार रविवार को बरसात हो सकती है। बादलों के वजह के साथ परिवर्तन, बरसात की गतिविधियों को लेकर चेतावनी और मौसम में ठंडक के साथ बदलाव होगा। रामगढ़ की बात की जाए तो रामगढ़ में उनतीस तीस रात के समय, दिन में इकतालीस बयालीस तैंतालीस के आसपास तापमान रहेगा। शनिवार रविवार को बरसात हो सकती है। मौसम में ठंडक, मौसम मिला जुला और परिवर्तन होने के साथ बदलाव होने के आसार है। पलामू की बात की जाए तो पलामू में उनतीस तीस इकतीस रात के समय, तो दिन में पैंतालीस के आसपास तापमान रहेगा। गर्मी के तीखे तेवर उतार चढ़ाव जारी और आने वाले दोस्तों तीन से चार दिनों तक पैंतालीस के आसपास तापमान जाने के साथ बढ़ोतरी भी देखने को मिल सकती है। पाकुड़ की बात की जाए तो पाकुड़ में जो ना उनतीस तीस रात के समय, तो दिन के समय छत्तीस सैंतीस के करीब तापमान है। गुरुवार शुक्रवार।